जय भैरव बाबा की। प्रिय दर्शकों, आज हम बात करेंगे शुक्र ग्रह का द्वितीय भाव में क्या फल होता है। देखिए, शुक्र ग्रह जो है धन का कारक माना जाता है, शुक्र ग्रह लक्ष्मी का कारक माना जाता है, शुक्र ग्रह पत्नी का कारक माना जाता है और शुक्र ग्रह हमारी जितनी भी लग्जरी चीज़ों है उसका कारक शुक्र ग्रह ही माना जाता है। हमारे सुख शांति का कारक भी शुक्र ग्रह ही माना जाता है। और शुक्र का द्वितीय भाव में फल मतलब द्वितीय भाव भी कुंडली के हिसाब से देखते हैं तो धन का कारक मतलब धन भाव कहलाता है। यहाँ पर हम बात करेंगे शुक्र का दूसरे भाव में मतलब 0.10 डिग्री का क्या फल देता है। देखिए, यहाँ द्वितीय व नवमे शुक्र छिन्न बलि 0. पॉइंट इस कुंडली आपके सामने है, देख सकते हैं 0.10 डिग्री में होकर सौ राशि में द्वितीय भाव में मतलब कारक बृहस्पति का प्रभाव लिए हुए बैठा है। और तुला राशि में 0.10 डिग्री में शुक्र का विचरण और चित्रा स्वाति नक्षत्र पर होता है। दो चरण के चित्रा के था, एक चरण स्वाति नक्षत्र का होता है। चित्रा नक्षत्र का स्वामी मंगल और स्वाति का स्वामी राहु होता है और मंगल ग्रह शुक्र का स्वभावी है, अतः ग्रह के शुभ रूप में ही फल कारक जो है होता है। जबकि राहु ग्रह जो है अगर देखते हैं तो राहु ग्रह भी शुक्र का मित्र ही है। इस कारण शुक्र का फल जो मतलब शुक्र का इस कुंडली के अंदर शुक्र का जो फल है लगन कुंडली में शुक्र की स्थिति के अनुरूप ही रहता है। राहु का स्वभाव अगर देखते हैं, राहु का स्वभाव ही अशुभ मतलब कारी यहाँ पर माना जाता है। शुक्र को मददगार सिद्ध नहीं हो सकता। शुक्र पर मंगल का प्रभाव जातक को मन चला बनाता है। द्वितीय भाव से धन आगमन और परिवार, शिक्षा, अन्य वस्त्र, खाद्य पदार्थों के सुख एवं शोक, वाणी, चेहरे व नाक की बनावट का विचार जो है शुक्र ग्रह से करते हैं। जातक को इन सब बातों का माध्यम जो है सुख प्राप्त होता है, मतलब इन चीजों के माध्यम से सुख प्राप्त होता है, क्योंकि ग्रह अंशों में जीरो पॉइंट दस मतलब जीरो पॉइंट दस डिग्री के मध्य के मतलब बाएं तरफ, जो द्वितीय जब ग्रह देखते हैं तो अंश के मध्य में दाएं तरफ होता है। शून्य अंश के करीब होने पर ग्रह पिछले भाव का फल भी करता है और अधिक शुभकारी फल प्राप्त नहीं होते। परंतु जब ग्रह के अंश 10 डिग्री के करीब होते हैं तो ग्रह अंशों में बलि हो जाता है और शुभ रूप से फलित होता है। तो यहाँ स्वराशि में होने के कारण जातक को द्वितीय भाव की सभी प्राप्तियों को उपलब्ध कराता है। जातक अपने परिश्रम से धन संपत्ति अर्जित करता है अपनी मेहनत से, और परिवार का प्यारा भी ऐसा व्यक्ति ज्यादा होता है। जितने काल ग्रह राहु के नक्षत्र पर से विचरण करता है, जातक को जन अंगों के विकार हो सकते हैं। राहु जनन सुखों को भी बिगाड़ता है और जनन अंगों में त्वचा के रोग भी दे सकता है। धन प्राप्ति में अटकाव जैसे राहु डालता है। तो ऐसे जिनकी कुंडली के अंदर दूसरे भाव में अगर जो है शुक्र हो और राहु से पीड़ित हो तो उनको क्या उपाय करना चाहिए? सबसे पहले शुक्र के जाप करें, दान करें, चींटियों को मीठा खिलाते रहें। ऐसे व्यक्ति मंदिर में मिश्री का दान किया करें हर शुक्रवार को। महीने का जो भी पहला शुक्रवार आए तो मिश्री का दान जरूर करना चाहिए। एक क्रीम रंग का रुमाल अपने पास हमेशा साथ रखना चाहिए। तो प्रिय दर्शकों, आज हमने बताया शुक्र का दूसरे भाव में क्या फल जो है मिलता है। अगली वीडियो में हम कुछ विशेष जानकारी आपके लिए लेकर आने वाले हैं, तो इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप देख पाए। तो आज के लिए बस इतना ही। जय भैरव बाबा।